Hi Amit, welcome to Pehla campus. आज हमारे साथ अमित हैं जो कि IIT Hyderabad से एमटेक परस्यू कर रहे हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में। तो अमित, ऑडियंस को आप अपना एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे दो।
हेलो विक्रम भैया, first of all I want to thank you कि आपने मुझे ये अपॉर्चुनिटी दी कि आपके साथ मैं ये पॉडकास्ट कर सकूं। तो hello everyone, my name is Amit Kumar Singh. I am from Delhi. My family originally hails from Sultanpur, Uttar Pradesh, and I have done my bachelor's from the Department of Electronics and Communication Engineering from Bharatiya Vidyapeeth College of Engineering. Uh, currently, I am pursuing my master's in the Department of Artificial Intelligence here at IIT Hyderabad. And uh, I have secured an All India rank of 554 in uh, GATE 2022. And uh, I have also been selected in a uh, uh, government PSU Coal India Limited based on my GATE score. And uh, talking about what I like and my hobbies, I like reading books, and also I have a passion for dancing. Uh, that's a small introduction from my side, भैया.
ग्रेट। सो अपने थोड़ा स्कूलिंग के बारे में बताओ कि कहाँ से स्कूलिंग की थी और then फिर इंजीनियरिंग का कैसे ख्याल आया।
भैया स्कूलिंग मेरी दिल्ली से हुई थी। मेरे स्कूल का नाम था Vanasthali public senior secondary school. तो वहाँ से मैं फोर्थ से लेके ट्वेल्थ तक वहीं से मैं पढ़ा हूँ। तो बचपन से मतलब थोड़ा साइंस में इंटरेस्ट था, तो मतलब कि कॉमर्स और आर्ट्स तो वहीं से हट जाती है। तो ठीक है, टेंथ के बाद पीसीएम मैथ्स में अच्छा खासा इंटरेस्ट था।
हम्म।
मैथ्स में मेरे सबसे ज़्यादा मतलब सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट मेरा मैथ्स में था और मैथ्स में अच्छे मार्क्स आते थे मेरे। और ठीक है, साइंस में भी तो उस तरफ से थोड़ा इंजीनियरिंग की तरफ मन बनता है। तो टेंथ टेंथ ट्वेल्थ पीसीएम में चला गया। उसके बाद भैया फिर क्या नाम है, ये जेई मेंस वाला भी फेज आता है जिसमें सब बच्चे तैयारी करते हैं, बच्चे कोचिंग जाते हैं।
हाँ, मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन यही था कि मतलब जेई का प्रिपरेशन किया था या डायरेक्ट एडमिशन लिया था।
<laughs> नहीं नहीं भैया, जेई का प्रिपरेशन भी किया था, ड्रॉप भी लिया था। तो आ, पहली बार जब जेई का क्या नाम है, जब टेंथ जब मैं इलेवन ट्वेल्थ में था तब मैंने फिटजी से कोचिंग लिया था भैया।
अच्छा।
फिटजी से कोचिंग था, बट उस टाइम उतना अच्छा आइडिया नहीं था और उतना मैं सीरियस भी नहीं था, तो उतनी अच्छी रैंक नहीं आई थी मेरी। रैंक कुछ काफी काफी पीछे थी। लेकिन जब मेरा ट्वेल्थ के बाद नहीं हुआ और फिर जब मैंने अपनी रैंक देखी कि यार ये तो काफी ज्यादा खराब आ गई है, तो उसके बाद मैंने एक ड्रॉप लिया।
हम्म।
तो उसमें मैंने थोड़ा सा सीरियस ट्राई करने का कोशिश किया था कि इस बार मतलब मेन एम ये था कि मैं मतलब मेन एम ये था कि मैं अच्छे से पढ़ूं वहां जाके। तो उस टाइम पे जेई मेन का एग्जाम दिया था तो मेरी फिफ्टी वन थाउजेंड अराउंड कुछ रैंक आई थी।
अच्छा।
हाँ, उसके बाद फिर मेरी और भी एग्जाम्स दिए थे। तो बेस्ड ऑन that एक इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी का जीजीएस आईपीयू यूनिवर्सिटी का एग्जाम्स होते हैं सेपरेट। तो वहाँ से मैंने भारतीय विद्यापीठ कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग में अपना इसी ब्रांच में एडमिशन लिया था।
तो क्योंकि ईसी क्यों लिया, मतलब बाय डिफॉल्ट मिल गया था या इंटरेस्ट था ईसी में?
भैया ऐसा कुछ नहीं था, इसी इसलिए लिया था। एक और कंफ्यूजन था कि मुझे मतलब एक इससे नीचे वाले कॉलेज में आईटी या सीएस कुछ ऐसा मिल रहा था।
हाँ।
तो सिंपल सा रूल है कि मुझे सीएसआईटी इस कॉलेज में नहीं मिला, इसलिए मुझे इसी के साथ रहना पड़ा।
अच्छा, इसी के साथ आपने कंटिन्यू किया।
हाँ हाँ, मतलब कि हम्म,
सो, हर एक के माइंड में मतलब एक चीज होती है कि पहले तो ट्वेल्थ के बाद अगर उसने पीसीएम लिया हुआ है तो वो डेफिनेटली मोस्ट प्रोबेबली हर कोई जेई की प्रिपरेशन करता है, ठीक है। अब अगर उसमें नहीं होता है देन अगेन आईआईटी में जाने का एक सेकेंड चांस होता है, जो कि ग्रेजुएशन के बाद फिर एमटेक के थ्रू होता है।
हाँ, वो तो डेफिनेटली। <laughs> हाँ, काफी काफी बच्चों को इसका पता नहीं होता है कि कि- क्या नाम है वो, कि आप गे- अपने बीटेक के बाद मास्टर्स के लिए भी आप गेट गेट का एग्जाम के बारे में भी काफी बच्चों को नहीं पता होता है।
सो
तो हाँ, गेट का गेट का एग्जाम भी एक है कि जिससे आपको सेकंड चांस मिलता है कि आप आईआईटी के लिए दोबारा जो अपना आपका सपना पहले छूटा था उसे आप पूरा कर सकते हैं गेट के थ्रू।
हम्म, तो गेट के बारे में सबसे पहले डिस्कस करते हैं। तो गेट का सबसे पहले आपने कब सुना और कब से प्रिपरेशन स्टार्ट की थी?
गेट का भैया, गेट का मैंने थर्ड थर्ड ईयर में मैंने अपने सुना था। थर्ड ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर में मैंने सुना था और अ, एक दोस्त से सुना था। मतलब कि टीचर्स भी काफ़ी बार बोला करते थे कि कुछ बच्चे मेरे यहाँ काफ़ी इंटेलिजेंट थे, तो जब वो कुछ सम सॉल्व कर देते थे तो सर कहते थे कि ये ये बच्चा गेट क्वालिफाई कर लेगा।
हम्म।
तो फिर वहां से पता चला कि अच्छा ठीक है, गेट नाम का क्या होता है।
हम्म।
फिर गेट के बारे में वहां से पता चला। फिर मैंने थर्ड ईयर के सेकंड सेमेस्टर में फिर मैंने कोचिंग ज्वाइन कर ली थी, मेड इजी कोचिंग ज्वाइन की। फिर वहां से मैंने अपनी प्रिपरेशन गेट की चालू करी।
तो कॉलेज के जस्ट बाद ही क्रैक कर लिया था या ड्रॉप लिया था?
नहीं नहीं, फिर से <laughs> मेरा एक साल का ड्रॉप फिर से लगा था मुझे। तो पहले ईयर में पहले ईयर में कोर्स मेरा लगभग कंप्लीट हो गया था, बट रैंक उतनी अच्छी नहीं आई थी। आ, मुझे एक मिस्टेक ये लगती है कि मैंने मतलब कि मैंने एग्जाम से पहले, एग्जाम के एक महीने से पहले से ही मैंने मेरे माइंड में यह आ गया था कि मुझे सेकंड अटेम्प्ट देना है। तो मेरी मेरी उस time seven thousand around rank आई थी।
अच्छा। हम्म।
और हाँ, मतलब कि मैं काफी डिसअपॉइंटेड भी था, मतलब कि मैंने इतना एक्सपेक्ट नहीं किया था। मैंने टू थाउजेंड अराउंड एक्सपेक्ट किया था कि मेरी रैंक इतनी मेहनत की थी कि अराउंड टू थाउजेंड आनी चाहिए थी, लेकिन मुझे लगता है कि वो जो मेरे बैक ऑफ द माइंड चला गया कि मुझे एक और अटेम्प्ट देना है, उसके वजह से मेरी रैंक और गिर गई।
हम्म। तो अब हम बात करते हैं, अगर अभी कोई फोर्थ ईयर या थर्ड ईयर में स्टूडेंट्स है, ठीक है, और वो एमटेक के लिए प्रिपेयर होना चाहता है, एमटेक करना चाहता है, या एमटेक नहीं गेट क्वालिफाई करना चाहता है, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो गेट क्वालिफाई करके पीएसयू में चले जाते हैं और बहुत सारे लोग हैं जो आईआईटी एनआईटी से एमटेक परस्यू करते हैं।
तो अगर कोई स्टूडेंट जो है वो थर्ड ईयर, सेकेंड ईयर या फोर्थ ईयर में है और गेट की प्रिपरेशन करना चाहता है, तो वो किस तरीके से प्रिपेयर प्रिपेयर करे?
हम्म, हम्म। आ, कुछ भी बेसिक कॉन्सेप्ट्स होते हैं किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम क्रैक करने के लिए, जो मैंने समझा अपनी जो भी मेरी जेई की जर्नी रही हो या फिर मेरी जो फिटजी ओ गेट की जर्नी रही हो, कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स होते हैं कि जिनको आपको फॉलो ही करना है। आप कोई भी एग्जाम हो वो आपके मेन रहेंगे।
हम्म।
तो सबसे पहले तो आता है कंसिस्टेंसी। तो आप कंसिस्टेंसी नहीं छोड़ सकते हैं। आप ऐसा नहीं कर सकते हैं कि आपने एक दिन पढ़ा और आप आपने एक दिन आठ दिन आठ घंटे पढ़ लिया, उसके बाद तीन चार दिन आराम ले रहे हैं। आपको उस माहौल में बने रहना है। तो आपको कंसिस्टेंसी, सबसे ज्यादा कंसिस्टेंसी is the key जो आपने सुना होगा, तो उसकी सबसे ज्यादा मैं करता हूँ कि आपको कंसिस्टेंट रहना है।
हम्म। हाँ।
आपको रोज में भी आप थोड़ा कम पढ़िए, लेकिन आप रोज पढ़िए, आप उसके माहौल में बने रहिए। उसके बाद दूसरा मैं कहता हूँ कि हार्डवर्क जो है, हार्डवर्क तो आपको लगाना ही है। हार्डवर्क का there is no substitute of hard work, आपने सुना होगा।
हम्म।
तो हार्डवर्क आपको करना ही है, आपको रोज आठ से दस घंटे ये आपको देने ही हैं। तो एक कंसिस्टेंसी मैं मानता हूँ, हार्डवर्क मैं मानता हूँ। उसके बाद मैं तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट मानता हूँ कि आपका माइंडसेट होना चाहिए। मतलब आपको आपका वैसा माइंडसेट होना चाहिए।
राइट।
आ, आपको अपने आप पे बिलीव भी होना चाहिए कि हाँ मैं कर सकता हूँ। और दूसरा, थोड़ा आप जब स्ट्रेटजी के साथ चल रहे हैं, तो एक मैं आपको एग्जांपल देना चाहूंगा कि जो हमारा ये जो माइंड होता है ना, ये मशीन नहीं है कि आप चौदह घंटे उसे लगातार लगातार आप पढ़े जा रहे हैं, पढ़ा जा पढ़े जा रहे हैं। तो इसमें क्या करना है आपको, जब आपका एक दो घंटे बाद जो आप स्टार्ट, मतलब एग्जांपल लीजिए कि आप आपने अभी स्टार्ट करी पढ़ाई, तो एक दो घंटे तक तो आपका माइंड खूब अच्छी एफिशिएंसी देगा, लेकिन एक दो घंटे के बाद आपकी जो एफिशिएंसी होगी वो डिक्रीज हो जाएगी। तो ये आपको समझना पड़ेगा, आपको उसको जबरदस्ती नहीं करना है। जब आपकी एफिशिएंसी क्या नाम है डिक्रीज हो जाए, तब आपको उसको थोड़ा सा ब्रेक देना है। पाँच दस मिनट का ब्रेक दीजिए, आप अपने चेयर से उठिए, जाइए घूम घाम के आइए, थोड़ा पानी पीजिए, वॉशरूम जाइए, एक गाना सुन लीजिए। उसके बाद आप अगर पाँच मिनट का ब्रेक दे देंगे तो आपकी एफिशिएंसी फिर से वापस आ जाएगी।
हम्म।
तो आप फिर से आके बैठिए, फिर से आप स्टार्ट करिए, फिर फिर से आप एक दो घंटे के लिए आपका मतलब आप फिर से अपनी वो कर सकते हैं। और ऐसा ही जैसे अभी मैं बता रहा हूँ कि एक दो घंटे के लिए, वैसा ही डे के लिए भी है कि आपका मतलब आपका आपकी जैसे थ्रेशोल्ड यहाँ पे एक दो घंटे की, वैसे ही आपका आठ दस घंटे जब आप लगातार पढ़ लेते हैं तो फिर एक बार आपका दिमाग बोल देगा कि नहीं अब नहीं हो सकता है, तो आप उससे जबरदस्ती ना कीजिए, आप उसे कह दीजिए ठीक है बस इतना करते हैं आज के लिए, इतना बहुत है, फिर अगले दिन के लिए छोड़ दीजिए।
हम्म। राइट।
अच्छा, आपने, हाँ ठीक है, आप कंटिन्यू करो।
तो ब्रेक्स जो है, मैं ये कहना चाहता हूँ ब्रेक्स का काफी इंपॉर्टेंस है। ब्रेक्स आप देते रहिए, आपका ये आवरली भी ब्रेक्स चलेंगे, आपका डेली भी ब्रेक्स चलेंगे। और ऐसा भी टाइम आएगा कि बच्चों को जब मैं गेट की प्रिपरेशन कर रहा था तो 10-15 दिन लगातार पढ़ने के बाद एक ऐसा फेज आता है कि आपका माइंड एकदम मतलब काम करना बंद हो जाता है।
हम्म।
तो मैं उस टाइम पे कहना चाहूंगा कि आप एक, आप उस दिन एक दिन ब्रेक लीजिए, अच्छे से मूवी देखिए, मतलब जो करना है आपको करिए, आप मतलब पढ़ाई की टेंशन भूल जाइए। उसके फिर अगले दिन बाद फिर आप वो 10-15 दिन का गैप शुरू कर सकते हैं। फिर 10-15 दिन के लिए फिर से आप रेडी हैं।
हम्म। सबसे पहले तो आप ये बताओ कि जब आपने प्रिपरेशन स्टार्ट की गेट की, मतलब कोचिंग जब आपने स्टार्ट की थी, उस टाइम पे आप कितना पढ़ते थे?
हम्म।
आपका डेली शेड्यूल क्या होता था?
डेली शेड्यूल मतलब स्टार्टिंग में तो ऐसा था कि स्टार्टिंग का मोस्टली टाइम जो था वो उसमें जाता था, क्लासेस अटेंड करने में जाता था।
हम्म।
मतलब कि स्टार्टिंग जो मेरी थी वो क्लासेस अटेंड करने में और स्ट्रेटजी समझने में कि क्या स्ट्रेटजीज लगती हैं और मतलब कहाँ से पढ़ना चाहिए, कहाँ से नहीं पढ़ना चाहिए, और इन सब चीज़ों में मेरा टाइम ज़्यादा जाता था। और जहाँ तक है मैं रोज़ छः छः घंटे छः घंटे में ट्राई करता था, लेकिन इनिशियली बड़ा मुश्किल हो पाता है। इनिशियली मतलब इनिशियली आप कॉलेज जा रहे हैं, आप मतलब इंजॉयमेंट के मूड में हैं, फिर अचानक से आप छह घंटे लगातार बैठना थोड़ा सा वो उस टाइम पे लगता है।
हम्म।
लेकिन आप जब एक बार धीरे धीरे स्टार्ट कर देते हैं, फिर मेरे ख्याल से दूसरे तीसरे महीने के बाद मतलब वो सिटिंग मतलब एक साथ छह घंटे बैठना और वो सब, फिर आप यूज टू हो जाते हैं, उसके जोन में रहने लगते हैं। तो धीरे धीरे जोन बनता है, ऐसा नहीं होता कि आप अचानक से मूवी देख के आए और फिर अचानक से पढ़ने लगे।
हम्म।
तो हम्म,
अच्छा, क्या गेट के लिए कोचिंग करना अ, मतलब कंपलसरी है?
मैं मैं ये नहीं बोलूंगा कि गेट के लिए कोचिंग करना कंपलसरी है, लेकिन आपकी काफी ज्यादा मदद हो जाती है कि आप अगर गेट की कोचिंग करते हैं, क्योंकि मुझे मेडइजी से काफी हेल्प मिली है। मतलब मेडइजी मैंने कहीं और कुछ कहीं कोर्स कोई कुछ और नहीं देखा है, मैंने बस मेडइजी की कोचिंग ली है, उनकी क्लासेस की हैं, उनके नोट्स बनाए हैं और सिर्फ पीवाई की सॉल्व की है।
हम्म।
मतलब मेरा, जब आप खुद से पढ़ते हैं तो आपके साथ एक प्रॉब्लम होती है कि आपको सोर्स ऑफ स्टडी डिसाइड करना पड़ता है कि आप ये चीज कहाँ से पढ़े, वो चीज कहाँ से पढ़े।
राइट।
तो आपको मतलब उसमें आपका टाइम वेस्ट हो सकता है कि मतलब कि आपको एक चीज पढ़ेंगे फिर ये आप आपके हिसाब से नहीं बैठेगी या जो भी है, तो इसमें आपका टाइम वेस्ट हो सकता है। हाँ मतलब बिना कोचिंग के भी बच्चे क्रैक करते हैं और होता है, लेकिन हाँ अगर आप कोचिंग लेते हैं तो आपकी बिल्कुल हेल्प हो जाती है कोचिंग से, और मेरी काफी काफी हेल्प होती है।
राइट।
अच्छा, ये आजकल ऑनलाइन और ऑफलाइन बहुत ज़्यादा चल रहा है, तो ऑनलाइन कोचिंग और ऑफलाइन कोचिंग में आपको क्या लगता है कौन सी बेटर रहती है और क्यों करनी चाहिए?
देखिए, दोनों के ही प्रोज हैं, दोनों के ही कॉन्स हैं। आ, कुछ बच्चे ऑफलाइन के लिए इसलिए जाते हैं कि उन्हें एनवायरनमेंट मिलता है और क्या नाम है वहाँ पे एक माहौल मिलता है और मतलब टीचर को देखते हैं तो थोड़ा सा मोटिवेशन आता है। और बाकी ऑनलाइन के ये फायदे हैं कि आपको कहीं जाना नहीं है, आपको अपने घर पे बैठना है और उसमें ये भी फायदा होता है कि आपको रिकॉर्डिंग भी मिल जाती है तो आप अपने हिसाब से मैनिपुलेट कर सकते हैं।
हम्म।
तो पर्सनली मुझसे पूछेंगे कि मुझे क्या प्रीफर है, तो मुझे ऑनलाइन ज़्यादा प्रीफर है, क्योंकि मेड इजी जब मैं स्टार्टिंग जब मैंने स्टार्टिंग की थी कोचिंग की, तो मेरी कोचिंग ऑफलाइन थी, लेकिन उसके दो ही महीने बाद कोविड आ गया था तो सारा ऑनलाइन में।
हम्म।
तो फिर मतलब मैंने ये मैंने ऑफलाइन भी गया, मैं दो महीने ऑनलाइन भी किया मैंने। तो मुझे जो अ, पता चला कि मतलब ऑफलाइन ऑफलाइन जाने में अ, मुझे ऑनलाइन ज़्यादा अच्छी लगी कि उसमें आप आपके पास फ्लेक्सिबिलिटी रहती है कि आप कभी भी देख सकते हैं और क्या नाम है रिकॉर्डिंग भी मिल जाती है, आप बार बार भी देख सकते हैं, इसका भी एक फायदा है।
अच्छा।
और आपका टाइम वेस्ट नहीं होता, जो आप क्या नाम है यहाँ से उठेंगे, तैयार होंगे, फिर सेंटर के लिए जाएंगे, उसमें भी जो आपका टाइम वेस्ट होता है तो वो भी नहीं होगा।
हम्म। अच्छा, जो पीवाईक्यू होते हैं उनका कितना रोल है फाइनल एग्जाम में और वो कितना इम्पैक्ट डालते हैं पूरी प्रिपरेशन में?
मेरे हिसाब से उनका मतलब ये समझ लीजिए कि उनका फिफ्टी से फिफ्टी परसेंट या सिक्सटी परसेंट से ऊपर उनका रोल है। मैं अगर कोई भी बच्चा अभी गेट गेट के लिए तैयारी कर रहा है, प्रिपरेशन कर रहा है, स्टार्ट भी करने की सोच रहा है, तो I will suggest कि वो पीवाईक्यू क्वेश्चन जरूर देखे। अगर वो स्टार्ट आज से स्टार्ट कर रहा है तो वो जरूर देखे कि पीवाईक्यू क्वेश्चन किस टाइप से आ रहे हैं। आपको स्ट्रेटेजी में ये नहीं करना है कि आप कहीं से भी पढ़ रहे हैं, कुछ भी पढ़ रहे हैं। जब आप गेट के पीवाईक्यूज देखेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखेंगे, तो आपकी एक मेंटेलिटी बन जाएगी कि अच्छा गेट इस टाइप से क्वेश्चन पूछता है। तो आपका जब आप जब कॉन्सेप्ट को रीड करेंगे ना, तो आप जो आपका मेथोडोलॉजी होनी चाहिए वो आपकी एकदम अलाइन करेगी। तो हाँ, पीवाईक्यू
माइंड भी आपका वैसे ही चलता है।
हाँ, माइंड भी आपका वैसे ही चलेगा कि अच्छा ये क्वेश्चन पूछा था तो अच्छा इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे। तो पीवाईक्यूज का काफी ज्यादा रोल है। अगर कोई बच्चा प्रिपरेशन कर रहा है तो वो स्टार्टिंग से ही पीवाईक्यू लगाना ना, अगर उससे स्टार्टिंग में लग नहीं रहे हैं तो कम से कम उन्हें पढ़ना तो जरूर स्टार्ट कर दें।
हम्म।
गेट पीवाईक्यू मैंने मतलब मेरे पास दो किताबें थी और उसमें पूरी भरी हुई थी वो। उसमें मतलब उसमें स्ट्रेटेजी ये होती है पीवाईक्यूज की कि जो इजी क्वेश्चन होते हैं, मतलब आप आपने एक बुक खरीदिए खरीदिएगा गेट पीवाईक्यू की, उसके बाद जो आप ट्राई कीजिए, क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए। अगर वो क्वेश्चन आपसे पहली बार में लग गया तो मेरी स्ट्रेटेजी थी कि मैं उसको टिक मार्क कर देता था, मतलब ये इजी क्वेश्चन है। जो पहली बार में नहीं हुआ वो स्टार मार्क कर देता था कि ये थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है।
हम्म।
तो ऐसे ही जब मैं एक दो बार कर लेता था तो सब पे टिक और स्टार बन जाते थे, तो मुझे पता चल जाता था कि ये इजी क्वेश्चन है, इन पे ज्यादा ध्यान नहीं देना है, इन पे कम ध्यान देना है, और जिस पे जितना ज्यादा स्टार है मुझे उसको उतना ज्यादा प्रैक्टिस करना है। उसके बाद कुछ टाइम बाद ऐसा होगा कि जो आपके स्टार हैं वो भी टिक बन जाएंगे, वो भी आपको आने लगेंगे, तो ये प्रोग्रेस बनेगी और आपको जो पहले क्वेश्चन नहीं आ रहे थे वो अब आने लगेंगे।
राइट। हम्म, राइट। अच्छा, जो नोट्स होते थे, जैसे मेडीजी आपने ज्वाइन किया था, तो मेडीजी के जो नोट्स होते थे उसी को आप फॉलो करते थे या आपने खुद के नोट्स बनाते थे?
आ, मतलब कि टीचर जो पढ़ाते थे तो वो नोट्स लिखवाते थे, तो हाँ मतलब कि उन्हीं के नोट्स मैंने फॉलो किए हैं। लेकिन ये भी स्ट्रेटेजी आती है कि एक रिवीजन भी एक काफी अच्छा एक्सपेक्ट होता है, मतलब एक स्ट्रेटेजी का कि रिवीजन आपका मस्ट है।
हम्म।
अगर आप रिवीजन नहीं करेंगे, पढ़ते जा रहे हैं पढ़ते जा रहे हैं, रिवीजन नहीं कर रहे हैं, तो आप सब भूल जाएंगे। ये मतलब रिवीजन भी वीकली चलता है, फिर मंथली चलता है। तो आपको ऐसा करना है कि जो आपकी एक इतनी मोटी नोटबुक होगी जिसमें आपके सारे नोट्स सारे नोट्स लिखे होंगे, आपके लेक्चर वन से लेके लेक्चर फोर्टी तक के, उसमें सब कुछ जो जो टीचर ने पढ़ाया वो सब कुछ आपके नोट्स में लिखा होगा। लेकिन आपको उसको बार बार रिवाइज नहीं करना है, आप उसको एक बार रिवाइज करें, उसके बाद एक छोटा सा शॉर्ट नोट बना लें।
हम्म।
मतलब कि आप उन चालीस लेक्चर्स की एक समरी हो जाएगी आपके पास, करीब आप दो चार पेजों में बना लें, जिसमें आप टॉपिक लिख दें और टॉपिक लिख दें और सब टॉपिक लिख दें बस। उसके बाद जब आप रिवीजन करने बैठे तो आपको शॉर्ट नोट से करना है, क्योंकि अगर आप क्या नाम है बिग नोट से करेंगे पहली बार और दूसरी बार बिग नोट से कर लीजिए, एक बार गो थ्रू हो जाइए। लेकिन अगर बार बार रिवीजन कर रहे हैं तो आप शॉर्ट शॉर्ट नोट को उठाएंगे, बिग नोट्स को नहीं उठाएंगे, क्योंकि अगर आप वो चालीस लेक्चर वाली नोटबुक उठाएंगे तो आपको करीब तीन से चार घंटे एक सब्जेक्ट को रिवाइज करने में लग जाएगा।
हम्म।
और तो आपको अगर बार बार, और गेट ऐसा एग्जाम है कि आपको बार बार रिवीजन वो मांगता है, वो उसके लिए आपको बार बार रिवाइज करना पड़ेगा। आप शॉर्ट नोट से रिवाइज करें और वो जो आपकी चालीस नोट चालीस लेक्चर्स की नोटबुक है उसको आप करीब पांच पेज में लिख लें और बस ऐसे मतलब टॉपिक्स पढ़ते जाएं और अपने दिमाग के अंदर चलाते जाएं कि बिग नोट्स में क्या लिखा था, तो आपके कॉन्सेप्ट सारे रिवाइज होते जाएंगे।
हाँ।
और जो आप सिर्फ उसको बिग नोट्स में जाएंगे जो कि आपको याद नहीं आ रहा है कि इसका क्या कॉन्सेप्ट था, तो आप इसके लिए उसमें बिग नोट्स को रेफर करेंगे। आप हर बार बिग नोट्स पे नहीं चले जाएंगे, आपको जब भी रिवाइज करना है आपको शॉर्ट नोट से करना है।
हम्म, काफी अच्छी स्ट्रेटजी ये आपने बताई नोट्स प्रिपरेशन के लिए, क्योंकि नोट्स जो है वो रिवीजन के टाइम जब आपका जो एग्जाम टाइम होता है वो बहुत थोड़ा बचता है, लाइक फिफ्टीन डेज और ट्वेंटी डेज, उस समय जो नोट्स आपने बनाए होते हैं रिवीजन के लिए वो बहुत ज्यादा मतलब फ्रूटफुल होते हैं। तो अमित, मॉक टेस्ट का कितना रोल होता है?
तो भैया मॉक टेस्ट का भी काफ़ी रोल होता है इसमें। मॉक टेस्ट बेसिकली तीन चार चीज़ों के लिए बच्चे देते हैं। सबसे पहले मॉक टेस्ट दिया जाता है कि अपनी गलतियों को पहचानने के लिए। मैं बच्चों से ये सजेस्ट करूँगा कि आप गेट का एग्जाम अराउंड फरवरी में होता है, पाँच से सात फरवरी को आपका एक गेट का एग्जाम होगा, उससे करीब दो महीने पहले आप दिसंबर में स्टार्ट कर दीजिए मॉक टेस्ट देना, और आप जितने ज़्यादा दे सकें उतने ज़्यादा ट्राई कीजिए मॉक टेस्ट देना।
हम्म।
मॉक टेस्ट का सबसे मेन फ़ायदा ये है कि आपको फुल लेंथ मॉक टेस्ट देना है, आपको तीन घंटे तो मॉक टेस्ट देना है, और आपको तीन से चार घंटे उस मॉक टेस्ट को एनालाइज करने में लगाने हैं। आपको जितने गेट में साठ क्वेश्चन आते हैं तो आपके साठों के साठ आप देखेंगे, आप ये देखेंगे कि आपके जो क्वेश्चन बन गए ठीक है, अच्छी बात है। आप ये देखेंगे कि कौन से क्वेश्चन नहीं बन रहे हैं। ऐसा भी होगा कि कुछ क्वेश्चन में आप सिली मिस्टेक कर जाएँगे, आप एक अलग नोटबुक में उन सिली मिस्टेक्स को लिखेंगे कि ये ये मैंने सिली मिस्टेक्स की है, और आप वो उसे जब भी अगला मॉक टेस्ट देंगे तो एक बार उन सिली मिस्टेक्स को देख लेंगे। जो आपका माइंड है वो अपने आप उस गलती को नहीं करेगा उसको एक बार देखने के बाद। उसके बाद फिर दूसरा आता है कि आप कि आप जो गेट का एग्जाम है उसके लिए आप स्ट्रेटेजी बनाते हैं कि जब आपका वो फाइनल गेट का एग्जाम होगा तो उसमें आप क्या, उसमें आपकी स्ट्रेटेजी क्या होगी। आप पहले वन मार्क क्वेश्चन लगाएँगे, आप पहले टू मार्क्स क्वेश्चन लगाएँगे, आप पहले एमसीक्यू लगाएँगे, एमएसक्यू लगाएँगे। तो ये जो ये जो दिसंबर से आप जो GATE start GATE mock test देना स्टार्ट करेंगे, उसमें आप ये नई नई स्ट्रेटेजी ट्राई करेंगे कि आपके लिए कौन सी अच्छी स्ट्रेटेजी है। उसके बाद उसी स्ट्रेटेजी को जो आपके लिए बेस्ट काम कर रही है उसी स्ट्रेटेजी को आपको फाइनल एग्जाम में रेप्लिकेट करना है, जिससे कि आपका बेस्ट आउटकम आ सके।
तो अमित, आपने प्रिपरेशन की ड्यूरेशन कौन-कौन सी बुक्स फॉलो की थी फॉर गेट, उसके बारे में थोड़ा बताओ।
एज सच भैया बुक्स मैंने कोई फॉलो नहीं की थी। जो भी मेरा मेड ईजी का कंटेंट था, जो भी वो वीडियोस थी, जो भी वो लेक्चर्स थे, वो मैंने पूरे कंप्लीट किए हैं। हर एक हर एक सब्जेक्ट के पूरे कंप्लीट किए। इनफैक्ट मैंने कई बार ऐसा भी हुआ है कुछ सब्जेक्ट्स के मैंने दो दो बार देखे हैं। तो लेक्चर्स देखने के बाद प्रॉपर नोट्स उनके, प्रॉपर उनके शॉर्ट नोट्स, उसके बाद रिवीजन, उसके बाद अगर आप ये सब चीज़ें कर लेते हैं, उसके बाद अगर आप प्रॉपर मॉक टेस्ट दे लेते हैं, तो मुझे नहीं लगता कि आपको किसी और बुक रेफर करने की जरूरत पड़ेगी या किसी और सोर्स ऑफ स्टडी की जरूरत पड़ेगी।
अच्छा।
इतना सोर्स ऑफ स्टडी, इतना सोर्स इनफ है आपके लिए।
तो आपका कहने का मतलब ये है कि अगर आप कोई भी कोचिंग ज्वाइन कर रहे हो ऑनलाइन या ऑफलाइन, तो उसका खुद का मटेरियल सफिशिएंट है, जो कि आपके नोट्स और वीडियो जो भी मिलता है, मॉक टेस्ट अगर उसको आप प्रॉपर और रेगुलर बेसिस पे करते हैं तो इजीली वो सफिशिएंट मटेरियल है, राइट?
आ, मैंने औरों का भैया ट्राई नहीं किया है, बट मैं मेडइजी का कह सकता हूँ कि मेडइजी का आपका सफिशिएंट है, वो लोग इतना प्रोवाइड कराते हैं। आ, जब आपके फरवरी से एक महीने पहले जनवरी के स्टार्टिंग में वो शॉर्ट नोट्स की भी एक सीरीज चलाते हैं, जिसमें आ, सभी टीचर्स आते हैं, आपका शॉर्ट में रिवीजन कराते हैं, जल्दी जल्दी आपका जनवरी में रिवीजन कराते हैं।
हम्म।
तो अगर आप उनको सही से फॉलो कर लें तो ये सफिशिएंट है, इतना इतना सोर्स ऑफ स्टडी, और आप ढंग से पीवाईक्यू कर लें तो इतना सफिशिएंट है।
हम्म।
और मैं एक पॉइंट और बोलना चाहूँगा कि जब आप, क्या नाम है, आपकी प्रिपरेशन के दौरान ऐसा कई टाइम आएगा जब आप लो फील करेंगे, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप के कुछ अपना एक सपोर्ट सिस्टम बनाइए कि मतलब आपके कुछ खास दोस्त हों, तीन चार जो कुछ खास दोस्त हों, जब आप कभी भी डिप्रेशन फील करें तो आप उनको कॉल लगा के आप मतलब अपनी बातें शेयर कर सकें, जिससे वो मतलब आप फिर से री एनर्जाइज होके फिर से आप बैक टू स्टडी आ सकें।
राइट।
तो ये एक पॉइंट था।
राइट, या कोई फ्रेंड सर्कल हो या जिसने कोई आपके सीनियर हो जो गेट क्वालिफाई कर चुके हैं या जिससे आप बहुत ज़्यादा इंटरेक्ट हो सकते हो सकते हैं और आप अपनी बात किसी से शेयर कर सके, ऐसा कोई पर्सन आपके मतलब लाइफ में प्रिपरेशन की ड्यूरेशन होना चाहिए, क्योंकि डेफिनेटली हर कोई किसी भी एग्जाम की अगर हम बात करें तो उसमें पर्सन लो फील होता है, हाई भी फील होता है। तो लो फीलिंग के टाइम पे ना आपको अपनी फीलिंग को बताने के लिए कोई ना कोई पर्सन होना चाहिए। ट्रू है। तो मैं अमित का एक Linkedin अकाउंट और सोशल मीडिया अकाउंट भी दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो जो भी स्टूडेंट्स प्रिपरेशन कर रहे हैं वो अमित से अगर कोई टिप्स लेना चाहे तो ले सकते हैं। और हाँ, अगर लो फील कर रहे हैं तो डेफिनेटली बात कर सकते हैं, तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगा, काफ़ी ज़्यादा फ्रूटफुल रहेगा वो कन्वर्सेशन आपके लिए भी। तो अमित, आप आगे बढ़ते हैं कि आपको अगर कोई दो टिप्स देनी हो जो कि एस्पिरेंट हैं, गेट एस्पिरेंट हैं, तो आप क्या टिप्स दोगे जो कि उनकी प्रिपरेशन में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा?
श्योर। अ, मैं दोबारा पॉइंट रिपीट करना चाहूँगा कि अगर मुझे सिर्फ दो पॉइंट्स देने हैं तो मैं सबसे इम्पोर्टेंट मानता हूँ कि कंसिस्टेंसी। मतलब लोग बोलते तो हैं कि वो रोज आठ दस घंटा पढ़ते हैं, लेकिन यहाँ पे बात हो रही है कि रोज आठ दस घंटे आप एक साल के ड्यूरेशन के लिए पढ़ रहे हैं। ये नहीं है कि आप दो महीने तीन महीने के लिए आप आठ घंटे पढ़ रहे हैं या दस घंटे पढ़ रहे हैं। अगर आप कंसिस्टेंसी को मेंटेन कर पा रहे हैं करीब सात महीने आठ महीने दस महीने के लिए और आप आठ घंटे पढ़ पा रहे हैं तो इतना इनफ है। तो पहली चीज है कंसिस्टेंसी, दूसरी चीज है हार्डवर्क। आपको हार्डवर्क का कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है, आपको मेहनत करनी पड़ेगी, आपके लिए कोई और मेहनत नहीं करेगा, आपको ही करनी पड़ेगी। तो ये दो पॉइंट्स है मेरी तरफ से।
ये तो एकदम ट्रू है कि मेहनत तो खुद को ही करनी पड़ती है, राइट। तो अमित, जब आप गेट क्वालिफाई करते हो ना, तो आपने भी गेट क्वालिफाई किया और काफ़ी अच्छी रैंक लाई, ठीक है। तो आपके पास भी दो ऑप्शन थे, एक तो कि आप पीएसयू में जा सकते थे और दूसरा ऑप्शन था कि आप आईआईटी में एमटेक परस्यू कर सकते थे और आपका पीएसयू में सिलेक्शन भी हुआ था, राइट? बट आपने वहाँ से ड्रॉप लिया और आईआईटी को कंटिन्यू किया। तो हर एक स्टूडेंट के पास दो ऑप्शन होते हैं, तो क्या बेटर होता है?
हम्म।
मतलब वो तो सिचुएशन के ऊपर डिपेंड होता है कि आपको जॉब करनी है, फर्दर स्टडी करना है, लेकिन फिर भी आपके हिसाब से अगर मैं बोलूँ तो एमटेक वर्सेस पीएसयू, तो इसमें आपका क्या आपके व्यूज हैं?
दोनों ही ऑप्शंस काफ़ी अच्छे हैं। यहाँ पे एमटेक में आपको रिसर्च करने का मौका मिलता है और मतलब दोनों की अपने प्रोज और कॉन्स हैं, कुछ दोनों के कुछ नुकसान है। ये आपके इंडिविजुअल पे डिपेंड करता है कि उसको क्या चाहिए। अगर आप क्या नाम है, अगर आप एमटेक के लिए परस्यू कर रहे हैं तो यहाँ पे हाँ अच्छा रिसर्च रिसर्च के लिए अगर आप रिसर्च के लिए इंटरेस्ट हैं, फर्दर स्टडीज के लिए आप अगर इंटरेस्टेड हैं तो एमटेक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है आपके लिए। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपको स्टेबल जिंदगी चाहिए, अब एक सोर्स ऑफ इनकम चाहिए और ठीक है मतलब काफी पढ़ लिया, आप गेट की तैयारी कर ली, अब और ज्यादा हसल नहीं करना है अब बस, तो भैया जैसा कि दोनों के ही अपने प्रोज हैं और दोनों ही दोनों के ही अपने कॉन्स हैं। कि सबसे पहले मैं गवर्नमेंट एग्जाम की बात करूँगा कि गवर्नमेंट का अगर किसी बंदे का माइंडसेट ये है कि वो अब उसने काफी गेट में तैयारी कर ली, गेट में काफी मेहनत लगती है और अब उसका मन ये है कि वो पढ़ना नहीं चाहता है कि ठीक है भाई काफी पढ़ लिया, अब उसे एक स्टेबल लाइफस्टाइल चाहिए। और दूसरा पॉइंट ये कि उसको एक वर्क लाइफ बैलेंस चाहिए, अब उसको ज्यादा हसल नहीं करना है, अब बस ठीक है स्टेबल लाइफस्टाइल चाहिए, तो उसके लिए वो गवर्नमेंट सबसे बेस्ट है। लेकिन अगर किसी का रिसर्च में इंटरेस्ट है, किसी का फर्दर स्टडीज में इंटरेस्ट है और उसको मतलब और अभी अपॉर्चुनिटीज देखनी है, तो उसके लिए मैं कहूँगा कि एमटेक ज़्यादा एमटेक ज़्यादा बेटर ऑप्शन है। मेरे पास मतलब मैंने दोनों ही मेरे पास ऐसे एग्जाम्पल्स हैं कि जो मेरे साथ कुछ मेरे क्लासमेट्स थे वो उन्होंने एमटेक छोड़ के पीएसयू चुना, वो मेरे साथ एमटेक में थे, उन्होंने पीएसयू चुना। और मेरे पास कुछ ऐसे भी एग्जाम्पल्स हैं, मैंने कुछ ऐसे भी लोग देखे जो कि जिन्होंने ईएससी का एग्जाम क्वालिफाई करने के बाद ईएससी ड्रॉप करके वो एमटेक में आए और उन्होंने दो साल का एमटेक परस्यू किया, उसके बाद फिर वो जॉब में लगे।
हम्म।
तो दोनों ही दोनों के ही प्रोज और कॉन्स हैं।
राइट। अच्छा, अभी आप IIT Hyderabad में हो, ठीक है, तो मतलब आईआईटीज का कितना बेनिफिट मिलता है? जैसे अदर कॉलेजेस भी हैं और आईआईटीज भी हैं, तो आईआईटीज के क्या प्रॉन्स रहते हैं, क्या कॉन्स रहते हैं, इसके बारे में थोड़ा आप डिटेल में स्टूडेंट्स को बताओ, सो that कि अगर जो प्रिपरेशन कर रहे हैं वो और हार्ड प्रिपरेशन करें कि उनको आईआईटी में जाना ही जाना है।
तो भैया मैं मेरा जो बीटेक था, मेरा जो बैचलर्स था वो नॉन आईटीएन नॉन आईआईटी से था और जो मेरा एमटेक है वो आईआईटी से है। तो मुझे काफ़ी डिफरेंसेस दिखते हैं जो कि एक नॉन आईआईटी और आईआईटी में हो सकते हैं या जो साफ साफ दिखते हैं। पहली पहला ऑप्शन जो मैं देखता हूँ यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज काफ़ी हैं। यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं आपको नेटवर्किंग के लिए, और अगर आपका कोई स्टार्टअप आइडिया है तो यहाँ पे फंडिंग के लिए आपके पास इजी होता है। यहाँ पे फंडिंग के कुछ एजेंसीज हैं और क्या नाम है गवर्नमेंट भी यहाँ पे काफ़ी कुछ ना कुछ प्रोग्राम लगा निकालती रहती है जिससे कि आपको आसानी से आप पिच करें, आपको फंडिंग इतना मुश्किल नहीं है, आराम से मतलब नेटवर्किंग की भी अपॉर्चुनिटीज हैं और इन सब की भी अपॉर्चुनिटीज हैं। और दूसरा जो मैं देखता हूँ कि एक आईआईटीएन बच्चे और नॉन आईआईटीएन बच्चे के अंदर जो डिफरेंस मुझे दिखता है कि मुझे यहाँ के बच्चों के अंदर सेल्फ सेल्फ कॉन्फिडेंस मुझे ज्यादा दिखता है कि जो नॉन आईआईटीएन होता है उसके मन में एक सेल्फ डाउट रहता है कहीं ना कहीं कि पता नहीं मैं कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा और पता से होगा या नहीं होगा। लेकिन जो मैं यहाँ के बच्चों के अंदर जो माइंडसेट देखता हूँ, मैं उनके अंदर एक सेल्फ कॉन्फिडेंस मुझे नजर आता है कि कोई भी चीज करनी है तो हाँ ठीक है, ट्राई करेंगे, कर लेंगे, ऐसा करके।
राइट, वो एक इन्वायरमेंट होता है जो इन्वायरमेंट के अंदर ही आप ना इतने ढल जाते हो कि आपको किसी चीज़ से डर नहीं लगता है, क्योंकि आपके आसपास जो लोग होते हैं वो भी सेम चीज़ कर रहे होते हैं, तो आपको बाय डिफॉल्ट करना पड़ता है और आप खुद वैसे हो जाते हो, तो उसका फर्क पड़ता है।
यहाँ पे जो भी जो भी आपके क्लासमेट है वो कोई ना कोई कुछ ना कुछ कर रहा है, मतलब हर बंदा कुछ ना कुछ कर रहा है, वो कोई अलग फील्ड ट्राई कर रहा है, लेकिन सब हाँ सब हार्डवर्क कर रहे हैं। ऐसा आपको नहीं मिलेगा सब कोई कुछ ना कुछ कर रहे हैं तो हाँ ठीक है, पीयर प्रेशर भी आ जाता है कि ठीक है वो इतना कर रहा है, वो इतना कर रहा है, तो एक एक मोटिवेशन भी आता है अंदर से कि हाँ ठीक है अपन भी कुछ ट्राई करते हैं।
हम्म। अच्छा, आपने अमित रिलायंस पीजी स्कॉलरशिप भी क्रैक की हुई है, राइट? तो इसके बारे में थोड़ा ऑडियंस को डिटेल में बताओ कि ये होती क्या है, प्लस अगर कोई बेनिफिट इसका बेनिफिट लेना चाहता है रिलायंस पीजी स्कॉलरशिप का, तो वो इसमें कैसे एंटर हो सकता है और इसका कैसे बेनिफिट ले सकता है?
हाँ। भैया रिलायंस पीजी स्कॉलरशिप अंडर ग्रेजुएट के लिए भी निकाली जाती है हर साल और पोस्ट ग्रेजुएट के लिए भी निकाली जाती है। अंडर ग्रेजुएट बच्चों की थ्री थाउजेंड वैकेंसी निकलती हैं हर साल पीजी अंडर ग्रेजुएट बच्चों के लिए रिलायंस के द्वारा, और पोस्ट ग्रेजुएट बच्चों के लिए all over India hundred vacancies निकलती हैं। तो इसमें मैं पीजी का आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर देता हूँ कि पीजी का कैसे चलता है।
राइट।
पीजी में सबसे पहले उनके आपको साइट पे जाना पड़ेगा, आपको कुछ फॉर्म्स भरने पड़ेंगे, आपकी बेसिक डिटेल्स देनी पड़ेंगी। उसके बाद आपके दो दो आपके लेटर ऑफ रिकमेंडेशन लगते हैं। एक लेटर ऑफ रिकमेंडेशन लगता है कैरेक्टर का और एक लेटर ऑफ रिकमेंडेशन लगता है एकेडमिक का आपके टीचर के द्वारा, या फिर अगर आपने कहीं पे इंटर्नशिप करी है या फिर आपने कहीं पे जॉब करी है तो कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपका बॉस दे देगा, जो कि मेरे केस में मैंने अपने बॉस से ली थी। तो उसके बाद इन दोनों लेटर ऑफ रिकमेंडेशन के बाद आपको एक प्रॉब्लम ऑफ आप, आपको ये बताना पड़ता है, एक, एक एसओपी देना पड़ता है कि वो आपको ये स्कॉलरशिप क्यों दें। आ, ये रिलायंस पीजी स्कॉलरशिप ये सिक्स वैल्यूज जिस आदमी के अंदर रहेगी ये उनको दी जाती है।
ओके।
उसमें पहली है एक्सीलेंस, दूसरी है लीडरशिप क्वालिटी, तीसरी है ग्रोथ माइंडसेट, फोर्थ है कि कम्युनिटी कमिटमेंट, आप कम्युनिटी को वापस क्या देना चाहते हैं। तो ऐसे करके छह छह वैल्यू सिस्टम है जिसपे रिलायंस स्कॉलरशिप रिलायंस पीजी स्कॉलरशिप आपको दी जाती है।
हम्म।
आपको दो लेटर ऑफ रिकमेंडेशन, एक एसओपी देने के बाद आपका एक टेस्ट होता है, टेक्निकल एप्टीट्यूड टेस्ट होता है। उसको क्वालिफाई करने के बाद आपका एक इंटरव्यू होता है। अब उस इंटरव्यू को क्वालिफाई करने के बाद आपको ऑल ओवर इंडिया बच्चे अप्लाई करते हैं, उसमें से ऑल ओवर इंडिया में से हंड्रेड बच्चे सेलेक्ट किए जाते हैं जिनको ये स्कॉलरशिप मिलती है।
Okay, great. तो सबसे पहले बहुत बहुत कंग्रेचुलेशंस कि आप इसके पार्ट बने, मतलब आपने ये सारा कुछ क्वालिफाई किया। तो जैसे ये स्कॉलरशिप जो होती है, तो इसके बाद ऐसा कुछ होता है क्या कि आप ग्रेजुएट होके इसके बाद फिर रिलायंस ही आपको एक्वायर कर लेगी, मतलब अ, अपनी अ, किसी कंपनी में आपको जॉब देगी, उनके अंडर कुछ काम करना पड़ेगा, कोई बॉन्ड होगा, ऐसा कुछ है क्या?
अ, नहीं नहीं, ऐसा कोई भी ऐसा कोई भी बॉन्ड नहीं है, ऐसा कोई भी सिस्टम नहीं है कि आपको वहीं जाके ज्वाइन करना है। ये स- मतलब स्कॉलरशिप का फायदा ये है कि वो आपको worth up to six lakhs rupees का आपको स्कॉलरशिप देते हैं over your total period of your MTech. तो इसमें वो आपको हुडीज मतलब गुडीज भी देते हैं, उसके साथ साथ आपको वो नेटवर्किंग की अपॉर्चुनिटीज भी देते हैं। वो आपको अपने पास बुलाते हैं, वहाँ पे बच्चों से आप ए, सारे जो स्कॉलरशिप के बच्चे हैं उनसे आप नेटवर्किंग भी करते हैं। बट ऐसा कोई भी बॉन्ड नहीं है कि आपको उन्हीं की कंपनी में करना है या उन्हीं के पास जॉब करना है, ऐसा कोई भी बॉन्ड नहीं है।
ओके, ग्रेट। काफ़ी अच्छा इंसाइट दिया आपने इसके बारे में। तो अमित, अब आप आईआईटी में हो और ये आपका सेकेंड ईयर है, राइट?
हम्म।
तो इसके बाद what next, मतलब आपका फ्यूचर गोल क्या है?
तो अ, भैया मैं एक एमटेक थ्री ईयर आ रहे हूँ। मेरा जो एमटेक है वो तीन साल का है। तो अ, मतलब दो टाइप के एमटेक होते हैं, एक टीए होता है, एक आरए होता है।
अच्छा।
तो टीए में फर्स्ट ईयर में आपको सारा एकेडमिक्स करना होता है, सेकेंड ईयर में आपकी थीसिस होती है और सेकेंड ईयर के स्टार्टिंग में ही आपकी प्लेसमेंट्स भी होती हैं।
हम्म।
लेकिन थ्री ईयर के केस में क्या होता है कि आपका स्टार्टिंग से आपको रिसर्च में घुस जाना पड़ता है। तो आपकी मतलब तीनों साल रिसर्च चलेगी, उसके साथ पैरेलली आपका एकेडमिक्स भी चलता रहेगा और थर्ड ईयर थर्ड ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर में आपकी प्लेसमेंट्स या जो भी है। तो अभी तो मैंने कुछ डिसाइड नहीं किया है, दो तीन ऑप्शन है मेरे पास कि प्लेसमेंट में जाना है, एक मंथ थोड़ा सा ये भी है कि फर्दर स्टडीज़ के लिए मतलब पीएचडी करने का भी थोड़ा सा मन है, बट अभी मैंने डिसाइड नहीं किया है। तो होपफुली कि इस ईयर के एंड में मैं डिसाइड कर लूँ कि पीएचडी के लिए जाना है कि प्लेसमेंट्स के लिए जाना है कि।
ओके, तो thank you so much Amit for coming here, और बहुत बहुत आपको best of luck for future.
Thank you for having me, means it was a good experience for me. Thank you for having me भैया, थैंक यू।